आप देख रहे हैं First Trade, मैं हूं दीपाली राणा।
और मैं हूं मिहिर भट्ट। आज हफ्ते का आखिरी कारोबारी दिन, लेकिन नज़र रखनी होगी बाजार पर, क्योंकि आज संकेत कुछ इस तरह के हैं मार्केट के लिए कि फिर से एक बार लिटमस टेस्ट होगा कुछ हद तक, जो 9600 का कन्विक्शन है उसका भी और साथ ही 9580 के लेवल का भी। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि <clears throat> कम से कम आज का जो सेशन है उसमें किसी भी सूरत में अगर 9550 के नज़दीक Nifty जाता है तो ये एक ऐसा संकेत बनेगा जो कि हाँ बुल्स को बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा।
जी सेंटिमेंट्स थोड़े से वीक कर देगा। बिल्कुल, कल 9580 के नीचे इंडेक्स क्लोज हुआ और इनफैक्ट सुबह से अब तक जिन भी एक्सपर्ट से हमारी बातचीत हुई है, सुपरफास्ट फ्यूचर्स में भी हमने Nifty पर काफ़ी डिस्कशन किया, यही आउटकम निकल कर आया कि 9550 अगर ब्रीच होगा तो हम स्लाइड कर सकते हैं 9430 तक। वहीं अगर 9630 हमने पार किया तो एक मजबूती आ सकती है, कोशिश कर सकते हैं इंडेक्स 9650 को पार करके 9700 तक जाने की, और उसी हिसाब से आपको इंडेक्स पर आज स्ट्रेटेजी बनानी भी है। इंडिकेटिव एक्शन की शुरुआत कुछ ही देर में होगी, लेकिन उससे ठीक पहले आपको बता दें कि सिलेक्टिव पॉकेट्स पर आप फोकस करें आज के सेशन में। छोटे सरकारी बैंकों में एक्शन दिख सकता है, कुछ Buy कॉल्स भी आई हैं यहाँ पर। कर्नाटका बैंक, डीसीबी बैंक पर आप ध्यान दें। फेडरल बैंक एक प्राइवेट बैंकिंग स्पेस है जो कि परफॉर्म कर सकता है। रिलायंस इंडस्ट्रीज और पूरे ही ऑयल मार्केटिंग स्पेस पर आपको ध्यान देना है क्योंकि यहाँ पर बज़ है, न्यूज फ्लो है काफी स्ट्रॉन्ग, हाउसेस की काफी रिपोर्ट भी आई है जो कि थोड़ा सा कॉन्ट्रडिक्ट कर रही है। कुछ हाउसेस का कन्विक्शन है रिलायंस इंडस्ट्रीज के साथ और कुछ हाउसेस मानते हैं जैसे क्रेडिट स्विस की ऑयल मार्केटिंग कंपनीज जिन्होंने कल अंडर परफॉर्मेंस दिखाई थी वो अंडर परफॉर्मेंस रिवर्स हो सकती है क्योंकि कोई कॉन्क्रीट स्टेटमेंट मैनेजमेंट की ओर से फ्यूल रिटेलिंग को लेकर रिलायंस इंडस्ट्रीज की ओर से नहीं आया, जो कल वजह बना था प्रेशर का। इस बीच रुपए की ओपनिंग हुई है और एक कमजोर ओपनिंग हुई है रुपए की, 13 पैसे की कमजोरी के साथ रुपया 64.66 के लेवल्स पर खुला है। लेकिन इंडिकेटिव एक्शन में Nifty करीब 10 अंक नीचे 9568 के लेवल्स पर है और Sensex करीब 15 अंकों की बढ़त दिखा रहा है। लेकिन हर रोज सुबह 7:30 बजे fast money show में हम आपको 20 इंट्राडे कॉल्स बताते हैं। ये इंट्राडे कॉल्स कौन सी हैं, एक बार फिर से देख लेते हैं।
पहला सौदा जो मेरे पोर्टफोलियो में शामिल है वो है TCI express, जिस पे आप खरीदारी कर सकते हैं। आज के लिए टारगेट है 498, स्टॉप लॉस 480 का मेंटेन करके चलें। एलगी इक्विपमेंट्स खरीदते हैं तो 240 का टारगेट है, 228 का stop loss. Oil marketing companies निचले स्तरों से एक पुल बैक एक्सपेक्टेड है इन स्टॉक पे। आज 527 का टारगेट, 515 का एक स्टॉप लॉस फॉलो करें। बतौर EPS share मैंने अपने पोर्टफोलियो में उतारा है जैकॉब को, निचले स्तरों से खरीदारी स्टॉक पे देखने को मिल सकते हैं। आज के लिए 82 का टारगेट रहेगा, 77 का एक स्टॉप लॉस फॉलो करें। बजाज फाइनेंस स्टॉक्स F&O में बहुत बज़ कर रहे हैं इस पर्टिकुलर वीक में, आज भी एक्टिव हो सकता है। वीकली क्लोजिंग बेहतर एक्सपेक्टेड है, 1430 का टारगेट, 1395 का स्टॉप लॉस। रैमको इंडस्ट्रीज और कोकुयो कैमलिन, ये दोनों ही स्टॉक्स पिछले निचले स्तर से खरीदारी इमर्ज हो रही है। आज के लिए रैमको इंडस्ट्रीज पर टारगेट है 250 का, कोकुयो कैमलिन 107 के टारगेट्स के लिए अप्रोच किया जा सकता है। थॉमस कुक 228 का टारगेट रहेगा, 220 का एक stop loss. Tata Motors DVR portfolio में शामिल करते हैं तो आज का टारगेट है 280, स्टॉप लॉस 270। और बतौर सुपर हिट शेयर मैंने उतारा है रिलायंस इंडस्ट्रियल इंफ्रा को, आज के लिए 454 का पहला टारगेट है, 437 का एक स्टॉप लॉस आपको अपने ट्रेड पे मेंटेन करना है।
10 के 10 खरीदारी के ट्रेड्स मैंने आपको बताए थे। गुजरात पेपा इससे शुरुआत मैंने करी थी। फ्रैंकलिन टेम्पल्टन ने इसमें हिस्सेदारी बढ़ाई है, 155 का टारगेट लेके खरीदारी करें। रैमको सीमेंट कल अंतिम चरण में काफ़ी एक्टिव हुआ था, वॉल्यूम्स बढ़ते हुए दिखे थे, 722 आपका टारगेट होना चाहिए आज के लिए। केमिकल फर्टिलाइजर शेयरों में आज काफ़ी अच्छे गेंस आ सकते हैं। मानसून अब NCR पहुंच गया है, सुदर्शन केमिकल को उसका फायदा मिल सकता है, 388 का टारगेट होगा। और बतौर EPS दीपक फर्टिलाइजर, इनको सरकार से 310 करोड़ रुपए की सब्सिडी भी मिली है, 273 रुपये का टारगेट प्राइस होगा। IGL FPI निवेश सीमा बढ़ी है, उस वजह से 1085 तक के जोन इस काउंटर में देखने को मिल सकते हैं। टाटा मोटर्स टाटा टेक में हिस्सेदारी बेचेंगे, 34 करोड़ डॉलर की रकम मिलेगी, वो एक पॉजिटिव ट्रिगर है, 460 रुपये का टारगेट प्राइस होगा। हेवल्स में आप खरीदारी करके चलें, कमर्शियल पेपर के जरिए उन्होंने कुछ रकम जुटाई है और मानसून एक ट्रिगर हो सकता है, 498 का टारगेट होगा आज के लिए। BPCL कल की गिरावट के बाद आज उभर सकता है, 685 का टारगेट लेके खरीदारी करें। डेटामैटिक्स कल भी काफ़ी एक्टिव था, आज भी Mid Cap IT में एक्शन रह सकता है, 115 रुपये का टारगेट प्राइस होगा। और बतौर सुपर हिट एक सीमेंट प्ले है सांगी इंडस्ट्रीज, इसमें आप खरीदारी करें तो 94 तक के जोन्स देखने को मिल सकते हैं, 90-50 का स्टॉप लॉस रखें।
तो ये वो कॉल्स हैं जिस पर आप नज़र रख सकते हैं। इस बीच हमारे साथ हेमंत ठुकराल जुड़े हैं, साथ ही सिमी हमारे साथ मौजूद हैं, मयूरेश हैं और साथ ही किरण जाधव भी हमारे साथ बने हुए हैं। Morning to all of you, शुक्रिया एक बार फिर से इस बातचीत में शामिल होने के लिए। स्टार्टिंग विद क्यूज़, जो शुरुआती क्यूज़ हैं वो ऑब्वियसली थोड़े से फ्लैटिश हैं, लेकिन हेमंत ज़्यादा एक्टिविटी आप आज के ट्रेड में Nifty पर देख रहे हैं या फिर Nifty बैंक पर देख रहे हैं?
देखिए मीर, मेरे हिसाब से Nifty बैंक में ज़्यादा एक्टिविटी होनी चाहिए, क्योंकि कल था एक्सपायरी Nifty बैंक का और कल वो जिस तरह से उसने सपोर्ट्स लेकर वापस ऊपर अपने आप को लेकर आया है, तो आज सबसे बड़ा टेस्ट Nifty बैंक का ही होगा, क्योंकि अगर Nifty बैंक 23,250 नहीं तोड़ता है तो यही वापस Nifty को हेल्प कर सकता है तो क्रॉस 9630। तो मेरे हिसाब से Nifty बैंक पे ज़्यादा नज़र रखनी चाहिए एंड वहाँ पे एक्टिविटी होने के ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं।
जी, लेकिन आप देखिए इंडिकेटिव एक्शन में रिलायंस इंडस्ट्रीज को 2 दिन के अप मूव को ये आज भी कंटिन्यू कर रहा है और करीब 2% ऊपर है 1409 के लेवल्स पर। थोड़ी देर पहले हम बात कर भी रहे थे कि इंडेक्स के लिए क्यूज international market से अच्छे नहीं है, लेकिन आज फिर से सपोर्ट लेंड करने के लिए हो सकता है रिलायंस इंडस्ट्रीज आगे आ जाए, शायद FMCG stocks आगे आ जाए। अभी तो एटलीस्ट वो रिफ्लेक्शन दिख रहा है रिलायंस इंडस्ट्रीज में, क्योंकि अब ये 2.5% ऊपर आ चुका है। हालांकि जो हाउसेज हैं मिहिर, वो रिलायंस इंडस्ट्रीज की प्रेस कॉन्फ्रेंस को कुछ पार्ट पे हिट फ्रंट पर देखते हैं और कुछ पार्ट पे मिस फ्रंट पर। मिस फ्रंट पर कि फ्यूल रिटेलिंग को लेकर कोई कॉन्क्रीट कमेंट नहीं आया, और हिट इसलिए कि जो उनके एनर्जी सेगमेंट में एक्सपेंशन टारगेट्स है वो काफ़ी वाइब्रेंट है।
खैर, एक हमने इसमें बात भी की इनसे, एक बार पहले तो सुन लेते हैं मुकेश अंबानी ने क्या कहा। हमने उनसे पूछा था कि जो बात उन्होंने कही मीडिया से, क्या इसका मतलब ये निकाला जाए कि they are looking at renewable space. सुनते हैं उन्होंने क्या कहा। Sir, you mentioned about the new technology and the new delivery mechanism, as well as the, so are you hinting somewhere at the renewable energy space? Because you mentioned about new age mobility.
Yes, it will consider low carbon and the renewable energy space is very much on our drawing boards, and we will, as we go through and get our people together, get the groups together, look at the markets, look at our pilots and scale up, we'll come back to you with very, very specific and concrete plans that we will tell you.
So देखिए, इसमें दो चीज़ें हैं। एक्चुअली कल जो इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, it was more of a posturing, और वो पॉस्चरिंग इस लिहाज से कि सुबह उनके प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात हुई, उसमें उन्होंने पूरे एनर्जी सिक्योरिटी स्पेक्ट्रम को लेकर बातचीत की मिस्टर मोदी से।
ji जी
लेकिन जो की टेक अवे था वो ये था कि देखिए, जो फ्यूल रिटेलिंग है उस पर जो संकेत उन्होंने दिए वो यही दिए कि वो तो वैसे भी होगा ही, so you know that's like given कि वो होगा, या फिर KGD6 में एडिशनल इन्वेस्टमेंट जो है या पूरे KG block में वो भी होगा।
जी
हालांकि ये ज़रूर है कि वो 40,000 करोड़ का जो कमिटमेंट दोनों ने किया है वो अब तक का सबसे बड़ा है। जो ज़्यादा इंटरेस्टिंग था वो एक्चुअली एनर्जी सिक्योरिटी को लेकर in terms of the renewable energy, और दूसरा जो रिलायंस जियो का नेटवर्क है इसका इस्तेमाल वो करने वाले हैं फ्यूल के रिटेलिंग के लिए। तो उन्होंने ये हिंट दी कि कुछ रेवोल्यूशनरी ऐसे तरीके इसके लिए वो इम्प्लीमेंट करने वाले हैं जो कि अभी तक दुनिया में कहीं नहीं हुआ है, उसे यहाँ पर टेस्ट किया जाएगा और अगर वो सफल होता है तो उसे फिर एक्सपेंड किया जाएगा भारत के बाहर भी। So that is an interesting part, but it's more of a very macro statement. तो जो उन्होंने खुद कहा है कि आने वाले समय में आप स्पेसिफिक अलग अलग सेक्टर से जुड़ी अनाउंसमेंट सुनेंगे, I think उस पर नज़र रखनी पड़ेगी।
बिल्कुल। इनफैक्ट मयूरेश जोशी भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनका एक क्विक कमेंट ले लेते हैं रिलायंस इंडस्ट्रीज पर। मयूरेश, क्या व्यू है आपका? आपने भी की टेकअवेज देखे होंगे जो कि कल प्रेसर हुई, आपका कमेंट्स क्या हैं उसके बाद?
मॉर्निंग दीपाली जी। मेरे ख्याल से I think जैसे मीर जी बता रहे थे, I think एक मैक्रो अनाउंसमेंट्स है रिलायंस को लेके। I think in terms of कितना गैस प्रोड्यूस करेंगे 3-4 साल में, $6 बिलियन जॉइंटली BP के साथ करेंगे। तो मेरे ख्याल से I think जो उनके की दो सेगमेंट है, पेटकेम और रिफाइनिंग, I think ये स्टिल डिफाइन करेंगे उनकी एबिट और एबिट ग्रोथ अगले 1-1.5 वर्ष के लिए, to say the least. Jio में जितना केपेक्स हुआ था with the plans coming out, मेरे ख्याल से I think वहाँ पे भी एक एबिट एक्रीशन 4-6 क्वार्टर में देख पाएंगे। Yes, and the kind of synergies that Mukesh Ambani is talking about, I think longer run में डेफिनेटली बिल्ट इन हो सकती है। तो जो ऑयल एंड गैस के लिए, जो अपस्ट्रीम के लिए एनालिस्ट ने एक जीरो वैल्यू पकड़ के चले थे, I think वहाँ पे एक अपसाइड खुल सकती है अगले 1 से 2 वर्षों में। तो मेरे ख्याल से I think मैं पॉजिटिव रहूँगा स्टॉक पे, अगर किसी का 1 से 1.5 साल का नजरिया है तो।
जी, तो मयूरेश पॉजिटिव है और इनफैक्ट हाउसेस की जो रिपोर्ट आई है रिलायंस इंडस्ट्रीज पर वो पॉजिटिव ही रही है। एक बार इंडिकेटिव एक्शन में ऑयल मार्केटिंग कंपनीज को भी देख लेते हैं, क्योंकि कल ये स्टॉक्स वीक हो रहे थे, वीक क्लोज हुए, सबसे ज़्यादा कमजोर हुआ HPCL जो कि करीब 5.5% के स्लाइड के साथ बंद हुआ था। अभी इंडिकेटिव एक्शन में थोड़ा सा रिलीफ यहाँ पर है, 520 लेवल्स पर HPCL है, BPCL करीब 1% ऊपर की स्ट्रेंथ दिखा रहा है 677 के लेवल्स पर, IOC भी करीब आधा पौने 1% ऊपर ट्रेड कर रहा है। सिमी, ऑयल मार्केटिंग कंपनी से कोई ट्रेड आप पिक करेंगी? कहीं आप शॉर्ट कवरिंग या फिर रिकवरी एक्सपेक्ट कर रही हैं आज के सेशन में?
देखिए, रिकवरी शॉर्ट कवरिंग तो आ सकती है क्योंकि काफ़ी हद तक करेक्ट हो चुका है, पर ओवरऑल चार्ट में जितना वीकनेस है बहुत जल्दी मुझे नहीं लगता है कि कोई लॉन्ग पोजीशंस लेना चाहिए, क्योंकि लॉन्ग पोजीशंस लेने के लिए मार्केट में बहुत सारे स्टॉक आज भी मौजूद है। क्योंकि मुझे लगता है कि मार्केट में थोड़ा बहुत वीकनेस था, पर कल भी बहुत सारे स्टॉक में बाइंग देखा गया था। अगर लॉन्ग ट्रेड्स लेना है तो उसमें ही लेंगे। ऑयल मार्केटिंग कंपनीज में चार्ट्स में काफ़ी वीकनेस है, BPCL, HPCL, IOC किसी में भी कोई पॉजिटिव सेंटिमेंट नहीं लग रहा है, इसलिए अगर शॉर्ट कवरिंग रैली आता भी है तो भी मैं उसमें मतलब इंटरेस्टेड नहीं हूँ, मैं नहीं लेना चाहूँगी लॉन्ग पोजीशंस।
जी मयूरेश, IPO market पर भी आपके कमेंट चाहिए। एक तो तेजस नेटवर्क का IPO आज क्लोज हो रहा है, अब तक 38% सब्सक्राइब हुआ है, हालांकि ज्यादातर हाउसेस की ओर से इस IPO को सब्सक्राइब करने की सलाह थी। और एक नया IPO आज ओपन हो रहा है, वो है इरिस लाइफ साइंसेस का। आपने एज अ हाउस क्या रिकमेंडेशन दी है इन दोनों ही IPO पर?
नहीं, लार्जली I think Deepali जी मैंने क्लोजली ट्रैक नहीं किए हैं, तो मेरे ख्याल से I think comment करना बहुत मुश्किल हो।
जी चलिए, इसके अलावा एक बार इन्फोसिस को और देख लेते हैं कि यहाँ पर क्या रुझान है इंडिकेटिव एक्शन में। हालांकि न्यूज़ फ्लो इन्फोसिस को लेकर नेगेटिव, और अगर स्टॉक देखेंगे आप तो ये बहुत ज़्यादा वीकनेस नहीं दिखा रहा है। सिमी ने थोड़ी देर पहले कहा भी था कि अगर ये 940 के लेवल्स ब्रीच करेगा तो शायद वीकनेस इसमें बढ़ सकती है। 940 एक इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा, अभी एटलीस्ट उसके ऊपर ही ट्रेड कर रहा है इंडिकेटिव एक्शन में, 3 रुपए नीचे है। लेकिन टाटा मोटर्स और टाटा मोटर्स DVR ये दोनों स्ट्रॉन्ग ओपन हो सकते हैं और Tata Motors specially indicative action में अब करीब 1.5% तक की स्ट्रेंथ दिखा रहा है। इनफैक्ट हेमंत आपके कमेंट भी लेंगे, न्यूज़ फ्लो आज पॉजिटिव है, कई हाउसेज है जिन्होंने 600 तक के टारगेट्स दिए हैं आज टाटा मोटर्स पर, और टाटा टेक में जो ये अपना स्टेक ऑफलोड कर रहे हैं 30% का, उससे इनको करीब 1600 करोड़ मिलेंगे। तो ये एक खबर है जो कि इस स्टॉक पर अपना इम्पैक्ट दिखा सकती है। लेकिन आपकी ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी क्या होगी टाटा मोटर्स पर हेमंत?
देखिए, मेरे हिसाब से दीपाली टाटा मोटर्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के आसपास आ रहा है, 440, 445, और यहाँ से रिबाउंड, एक टेक्निकल रिबाउंड ज़रूर आना चाहिए टुवर्ड्स 465। बहुत बड़ी रैली 465 के ऊपर ही हो सकती है। तो अगर आप ट्रेडर हैं या शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो आप एक अटेम्प्ट कर सकते हैं, लेकिन वो टारगेट आपका 465 ही होना चाहिए। वहां पे आप जाए, वहां पे अगर जाता है तो आप एक बार निकल जाइए। 465 के ऊपर सस्टेन करेगा तो ही कोई बड़ी रैली आ सकती है।
खैर चलिए ये देख लेते हैं कि जहां पर जाकर इंडाइसेस रुके हैं उसके बाद आपको उम्मीद क्या करनी चाहिए। Nifty रुका है 17 पॉइंट ऊपर 9595 के लेवल पर एग्जैक्टली। और अब ये एक ऐसा लेवल है जिसके आसपास आज अगर Nifty मंडराता भी रहता है लेकिन 9580 के ऊपर बना रहता है तो थोड़ा बहुत कंफर्ट मार्केट ड्रॉ कर सकता है। यहाँ पर जो गेनर्स हैं उनको एक बार देख लेते हैं जहाँ पर स्ट्रेंथ इंडिकेटिव में देखने को मिल रही है उन स्टॉक्स में एक तो टाटा मोटर्स है जो कि करीब 0.75% ऊपर है, BPCL, Aurobindo pharma, M&M, Sun Pharma, ये कुछ काउंटर्स हैं जिस पर अच्छा मूव है। औरबिंदो फार्मा पर ये जो रैली है इससे किरण आप कितनी एक्सटेंड होता देख रहे हैं?
औरबिंदो फार्मा कल के सत्र में बहुत ही अच्छे ओपन इंटरेस्ट एडिशंस के साथ, बहुत अच्छे वॉल्यूम्स के साथ चला था और इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंसेस तोड़ते नजर आ रहा था। पहला रेजिस्टेंस था करीबन 615 का, उसके बाद 625 का, और जिस तरीके के वॉल्यूम्स के साथ चला है, मेरा मानना है कि इधर से रैली एक्सटेंड हो सकती है। नेक्स्ट रेजिस्टेंस 660 से लेके 680 है, ये रेंज रहेगी टारगेट्स के मान के चलने के लिए। जिनके पास लॉन्ग पोजीशंस है उन्होंने 630 का ट्रेलिंग स्टॉप लॉस बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा इस वक्त।
जी जी मयूरेश, औरबिंदो फार्मा पर तो एक राय आपकी भी चाहिए, क्योंकि 29 मई से या फिर कहें कि इस सीरीज की शुरुआत से ही कांस्टेंट चला है ये शेयर, 30% तक का मूव दे चुका है और अभी भी जो हाउसेस की रिपोर्ट आई है पिछले एक दो दिनों में वो 1050 तक के टारगेट्स की बात कर रही हैं। आप 650 के लेवल पर Buy करेंगे औरबिंदो फार्मा?
बिल्कुल दीपाली जी, अगर डिक्लाइंस पे I think बिल्कुल करूंगा। I think Q4 के नतीजे I think थोड़े डिसअपॉइंटिंग थे और Q1 Q2 के भी थोड़े रह सकते हैं because of FD issues and concerns. But 115 drugs की ANDA pipeline है, जितना R&D spend ये सोच रहे करने की 5-6% with capex of almost 500-600 crore per year. मुझे लगता है I think जो इनके दो की एक्विजिशंस एक्टिविस और नाट्रोल, injectables business high margin business होता है, ये लॉन्च कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से I think एक 15-16% की टॉप लाइन ग्रोथ बिल्कुल रूल आउट नहीं की जा सकती। I am looking at an EPS of 51-52 myself. मेरे ख्याल से I think 850 something that I am looking at in terms of a target price अगले 1.5 वर्ष में।
जी एक बार देख लेते हैं कैश के वो स्टॉक्स, क्योंकि मार्केट ओपन होने वाले हैं, फटाफट से देख लेते हैं जहां पर विद वॉल्यूम्स एक अच्छी ओपनिंग हो सकती है। इऑन इलेक्ट्रिक पर नजर रखिए, 20% ऊपर इंडिकेटिव एक्शन में 8740 के लेवल्स पर। क्रूड क्योंकि 6 मंथ्स के लोस पर ट्रेड कर रहा है तो कुछ छोटे स्टॉक्स हैं जैसे कि ऑफशोर शेयर्स हैं, वहां पर एक अच्छी ओपनिंग हो सकती है। गोल ऑफशोर है जो कि 7.5% ऊपर खुल सकता है। ऑल कंट्री ट्यूबुलर है, यहाँ भी 8% का मूव इंडिकेटिव एक्शन में देखा जा रहा है। इसके अलावा शिल्पी केबल, ओमकार स्पेशलिटी कुछ और शेयर्स हैं जिनकी शुरुआत पॉजिटिव फ्रंट पर हो सकती है। Nifty 9595 के लेवल्स पर 17 अंकों की बढ़त दिखा रहा है। Tata Motors DVR, Tata Motors इन स्टॉक्स में स्ट्रेंथ है। BPCL recovery लेते हुए 1% ऊपर इंडिकेटिव एक्शन में। और औरबिंदो फार्मा अभी हमने बातचीत की भी, कांस्टेंट अपमूव में रहा भी है ये और आज भी 1% ऊपर है। महिंद्रा एंड महिंद्रा 3998 के लेवल्स पर ओपन हो सकता है, यहाँ भी 0.75% की स्ट्रेंथ है। फार्मा में कुछ चुनिंदा शेयर्स है जो कि ठीक ठाक मूव दे सकते हैं। ICICI bank, Hero MotoCorp, GAIL, bank of Baroda, in stocks की भी जो शुरुआत है वो 0.5% की स्ट्रेंथ के साथ हो सकती है। जो कमजोर हो सकते हैं उसमें IT shares हैं। आज एक इंपॉर्टेंट बैठक भी है टेक महिंद्रा, इन्फोसिस, ये दोनों ही शेयर्स करीब आधा आधा परसेंट तक की वीकनेस दिखा रहे हैं। विप्रो, HCL technology ज्यादा कमजोर नहीं है, लेकिन सेंटिमेंट्स नेगेटिव फ्रंट पर ही हैं।
बिल्कुल, खैर चलिए एक्शन देखना है तो बैंकिंग स्टॉक्स को देखिएगा, इस पर मूव देखने को मिल सकता है और आपको एटलीस्ट ट्रेडिंग के लिए कुछ मिल जाएगा। अदरवाइज हो सकता है कि मार्केट फ्लैट खुले, वही 10-15 अंकों के दायरे में घूमता रहे, तो उसमें <clears throat> trading gain generate करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। ऑब्वियसली स्टॉक ऑप्शंस पर आप नजर रख सकते हैं, जिसकी हमने बात की भी थी 8:30 से 9 के बीच में। Sensex इस बीच 84 पॉइंट्स ऊपर रुका 3160 के लेवल पर और Nifty 9595 पर। लेकिन देखते हैं कि खुलने के बाद मार्केट क्या सस्टेन करता है, कोशिश करता है 9600 के ऊपर निकलने की, इस पर नज़र रखनी होगी। और साथ ही ऑब्वियसली Nifty बैंक जो कि एटलीस्ट इस समय ये इंडिकेट कर रहा है कि थोड़ा बहुत आउट परफॉर्मेंस यहाँ पर देखने को मिल सकता है। बाकी मोमेंटम स्टॉक्स पर तो नजर रहेगी ही। 9596 पर Nifty खुला है इस बीच, तो वही 17-18 अंकों की तेज़ी शुरुआती दौर में देखने को मिल रही है। Nifty 9597 के आसपास है। बढ़त वाले जो काउंटर्स हैं उनको एक बार देख लेते हैं। इसमें BPCL है, औरबिंदो फार्मा है, ये कुछ काउंटर्स हैं जिस पर मजबूती देखने को मिल रही है। IOC करीब 1.5% ऊपर है। OMCs पूरे में ही आज बाउंस ठीक देखने को मिल रहा है। टाटा मोटर्स है जो कि करीब 1.5% ऊपर इस समय ट्रेड कर रहा है और साथ ही DVR पर भी अच्छी मजबूती देखने को मिल रही है। और गेनर्स को देख लेते हैं, 9600 के पार Nifty जाने की कोशिश करते हुए। और कुछ काउंटर्स जहां पर गेन है, इसमें M&M है, औरबिंदो फार्मा है, टाटा स्टील है, डॉक्टर रेड्डीज़ है, ये कुछ काउंटर्स हैं जिस पर आप नज़र रख सकते हैं। जो काउंटर्स Nifty को ड्रैग कर रहे हैं उनको देख लेते हैं। Nifty इस बीच 9600 पर है। जो लूजर्स हैं उनको एक बार देख लेते हैं। लूजर्स में विप्रो टॉप लूजर है, करीब 1% नीचे। इन्फोसिस नुकसान में है, 1/4% की गिरावट यहाँ पर है और साथ ही HCL take यहाँ पर लाल निशान देखने को मिल रहा है। तो ये कुछ ऐसे काउंटर्स हैं जो कि लाल निशान में इस समय ट्रेड कर रहे हैं। लेकिन ओवरऑल 9600 के पार Nifty करीब 24 पॉइंट ऊपर 9602 का लेवल इस समय यहाँ पर देखने को मिल रहा है।
जी, तो 9603 के लेवल्स पर Nifty है 26 पॉइंट्स की बढ़त लेकर। लेकिन एक बार देख लेते हैं ऑयल मार्केटिंग स्पेस को, जो कि एक रिकवरी दिखा रहा है और सुबह हमने बात की भी थी, कुछ रिपोर्ट्स भी आई हैं कि कल के अंडर परफॉर्मेंस रिवर्स हो सकती है ऑयल मार्केटिंग कंपनीज की। HPCL, BPCL, IOC अच्छी स्ट्रेंथ लेते हुए, IOC करीब 2.25% ऊपर है, HPCL करीब 2.5-2.75% ऊपर ट्रेड कर रहा है। और आज से जो डायनामिक प्राइसिंग शुरू हुई है वो भी डेफिनेटली बेनिफिट करेगी स्पेस को, तो वो भी एक इम्पैक्ट होगा। एक बार देख लेते हैं रिलायंस इंडस्ट्रीज को कि वहां पर ओपनिंग कैसी हुई है। दो दिनों में काफी स्ट्रॉन्ग मूव दिया है रिलायंस इंडस्ट्रीज ने। कल भी ये करीब 2% की स्ट्रेंथ के साथ क्लोज हुआ था, अभी बिल्कुल फ्लैट रेट करा है 1384 के लेवल्स पर। ONGC बिल्कुल फ्लैट है। ऑयल India में हम करीब 0.5% तक का मूव देख रहे हैं। लेकिन देखिए आप ADG space को, यहाँ पर रिलायंस कम्युनिकेशन 0.75% ऊपर है, are cap, are defence और रिलायंस इंफ्रा यहाँ शुरुआत पॉजिटिव हुई, 0.5% तक की बढ़त हम देख रहे हैं। एक बार आप देखिए इप्का लेबोरेटरीज को, हमने बात भी की थी, नेगेटिव न्यूज फ्लो, उसी का इंपैक्ट 13% नीचे इप्का लेबोरेटरीज का शेयर 448 के लेवल्स पर ट्रेड कर रहा है, क्योंकि कंपनी के 3 प्लांट को वार्निंग लेटर जारी किया है यूएसएफडीए ने। औरबिंदो फार्मा पिछले कई सत्रों से लगातार परफॉर्म कर रहा है, 2% ऊपर आज भी है। कई हाउसेस की रिपोर्ट आई है जो कि 1050 तक के टारगेट्स रिकमेंड कर रही है औरबिंदो फार्मा पे। अगर 29 मई से अब तक का इसका मूव देखें तो ऑलमोस्ट 30% ये स्टॉक चल चुका है और अब हाउसेस का व्यू भी पॉजिटिव आ रहा है औरबिंदो फार्मा को लेकर। एक एस्ट्राजेनेका फार्मा को भी देख लेते हैं, फार्मा की बात हो रही है क्योंकि ये स्टॉक भी खबरों में रहा है, एक इंपॉर्टेंट दवा है इसकी जिसको अप्रूवल मिला है यूएसएफडीए की ओर से। स्टॉक 3.5% ऊपर 950 के लेवल्स पर ट्रेड कर रहा है।
बिल्कुल, इस बीच एमटेक को देख लेते हैं एक बार, एमटेक ऑटो और साथ ही एमटेक के बाकी स्टॉक्स को भी। एमटेक देखिए 10.5% नीचे इस समय ये ट्रेड कर रहा है 30 रुपये के आसपास, तो इस पर नज़र रखिएगा। इप्का की दीपाली ने बात की, वहाँ पर नज़र रखिएगा। और ये काउंटर्स जो हैं वो नेगेटिव न्यूज़ फ्लो के चलते इनफैक्ट दोनों को ही आप देखिए किस तरह से और कितनी तेज़ी से ये फिसल रहे हैं। इप्का करीब 13% नीचे प्लांट की वार्निंग की खबर के बाद, एंड सिमिलरली एमटेक को भी अगर आप देखें तो यहाँ पर नुकसान। इलेक्ट्रो स्टील और एक कंट्री जो कि 7% नीचे इस समय ट्रेड कर रहा है करीब 4 रुपये के आसपास। ये वो काउंटर्स हैं जहाँ पर हैवी Sell ऑफ और एनपीए का बहुत बड़ा ओवरहैंग इन सारे ही स्टॉक्स पर है। मोनेट इस्पात ये करीब 4.5% नीचे इस समय ट्रेड करते हुए।
बिल्कुल।
भूषण स्टील ये 3.5% नीचे है। तो ये एनपीए, और यही इनफैक्ट कल हम ये भी बात कर भी रहे थे कि जो सबसे बड़ा ट्रिगर या फिर ओवरहैंग मार्केट पर रहने वाला है वो बैंकिंग स्पेस से जुड़ा रहेगा और बैंक्स की एनपीए से जुड़ा रहेगा। तो वही आप देखिए इन सारे काउंटर्स पर इस समय प्ले आउट होते हुए। कल इनफैक्ट Zee Business ने ये बताया भी था कि ऑलमोस्ट 30 से ज़्यादा कंपनीज ऐसी हैं जिन्होंने एनसीएलटी में खुद ही खुद को दिवालिया घोषित किया है, आउट ऑफ टोटल 84 कंपनीज जिन्होंने अप्रोच किया है एनसीएलटी को अपनी डेट को लेकर। तो उसमें से कई स्टॉक्स हैं जिस पर आज अच्छा खासा सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है एंड डेफिनेटली इन स्टॉक्स पर नज़र रखनी पड़ेगी because कल भी यहाँ पर कमज़ोरी का ही संकेत था। खैर ओपनिंग के बाद 9600 के ऊपर है हेमंत Nifty इस समय। Sensex भी करीब 70 पॉइंट ऊपर Hold कर रहा है। Nifty बैंक को एक बार देख लेते हैं। Nifty बैंक में रुझान जो देखने को मिल रहा है वो करीब 50-52 अंकों की तेजी का है, यानी अबाउट अ 0.25% हाई। क्या कहेंगे आज के ओपनिंग पर आप?
देखिए मीर एक्सपेक्टेड लाइंस पे साइडवेज है। मुझे अभी भी वही लग रहा है कि बाजार उसी रेंज में ही है, तो कोई एक्शन नहीं ले सकते जब तक 9630 या 9550 टूटे। फोकस करना पड़ेगा मिड कैप्स में। मैं एक मिनट लेना चाहूंगा यहाँ पे मीर की मिड कैप्स क्यों इतना आउट परफॉर्म कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप देखें कि डीआईएस का कल की जो बाइंग थी और अगर पिछले एक हफ्ते का आप डीआईएस का कैश फिगर देखें तो वहां अब दोबारा से इनफ्लोज शुरू हो गए और FIIs have been sellers in index futures and cash. तो मुझे ऐसा लगता है कि जब भी डीआईएस का इनफ्लो ज्यादा बढ़ता है तो मिड कैप्स में ज्यादा बाइंग देखने को मिल जाती है। तो चाहे वो Mid Cap बैंक्स देख लीजिए, डीसीबी, फेडरल बैंक, ये सब में ज्यादा मूवमेंट देखने को मिलेगी और इंडाइसेस मुझे अभी भी लग रहा है थोड़ा रेंज बाउंड रहेंगे।
जी, लेकिन हेमंत ने जिन कॉल्स का जिक्र किया था वहां पर अच्छी ओपनिंग हुई है। डीसीबी बैंक 1% ऊपर है, फेडरल बैंक पर भी हेमंत बुलिश थे, अभी ओपनिंग से पहले इन्होंने जिक्र किया था स्टॉक का, ये 2% ऊपर है। और एक L&T finance को देख लीजिए, यहाँ भी 2.5% की स्ट्रेंथ अब दिख रही है और 144 के लेवल्स पर ट्रेड करा है। 154 तक के टारगेट्स हैं हेमंत के L&T finance पर। किरण, जिस तरह की ओपनिंग हुई है, जो स्टॉक्स एक्शन दिखा रहे हैं उसके आधार पर कोई कॉल अभी रेकमेंड करेंगे?
अगर फ्रेश Buy कॉल लेना है तो मुझे लगता है कि NIT take में लेना चाहिए। अभी अच्छा खासा वॉल्यूम हमने पहले 5 मिनट में ही देखा है और मुझे लगता है कि इधर से अच्छी खासी मूव देखने को मिलेगी। पिछले 4-5 दिनों से हम देख रहे थे करीबन 568, 570 एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस बन के खड़ा रहा। आज पहली बार इसने ये लेवल तोड़ा है 5-6 दिनों के बाद, तो मेरा मानना है कि इधर से अच्छा खासा मूव देखने को मिल जाना चाहिए। स्टॉप लॉस बहुत नजदीक है, स्टॉप लॉस रहेगा करीबन 569 का और टारगेट्स के लिए हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं 580, 82 लेवल्स।
बिल्कुल। चलिए एक बार मार्केट की ब्रेथ भी देख लेते हैं। शुरुआत तो ठीक ठाक हुई है, लेकिन ये जो Mid Cap और Small Cap का आउट परफॉर्मेंस है ये कंटिन्यू करना ज़रूरी है आज के मार्केट में। तो कम से कम इससे ये ट्रेंड तो इंटैक्ट रहेगा कि जो छोटे मझौले शेयर हैं उसमें तेज़ी का रुझान अभी बना हुआ है। शुरुआत में ऐसा लग भी रहा है। देखिए करीब 900 काउंटर्स हैं जो बढ़त में हैं, नुकसान वाले काउंटर्स की संख्या is around 300 NSE पर, और BSE पर बढ़ने वाले काउंटर्स हैं 850, नुकसान वाले काउंटर्स की संख्या 350 के आसपास देखने को मिल रही है। सिमी, आपने कोई स्टॉक रेडार पर लिया क्या खुलने के बाद मार्केट?
एक तो मेरे पास 2-3 स्टॉक था रडार में, बताने का मौका ही नहीं मिला। एक तो औरबिंदो फार्मा था जो अभी भी स्ट्रेंथ शो कर रहा है, लग रहा है कि अभी भी चल सकता है। 665 का मेरा टारगेट था, आने वाला है या आ चुका है। फेडरल बैंक का मैंने कॉल दिया था, फेडरल बैंक का मैंने 122 से 23 का टारगेट था जो ऑलरेडी ऊपर में खुला है और मुझे लगता है कि ये फेडरल बैंक का 122-23 तक का टारगेट आज भी हासिल कर सकता है। अगर ना भी करे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, नेक्स्ट वीक तक लेके जाएंगे। मेरा और भी 2-3 स्टॉक है। एक तो कैपिटल फर्स्ट है जिसमें एक अच्छा ब्रेकआउट कल आया था 720 के ऊपर, आज 720 के ऊपर मेंटेन कर रहा है।
जी
745 से 750 का मेरा टारगेट है ओवरऑल, आज नहीं होगा तो नेक्स्ट वीक हो जाएगा। DLF में अच्छा बाइंग दिख रहा है। DLF मुझे लगता है कि 190 के ऊपर मेंटेन करेगा तो 196, 197 तक का भी टारगेट देखने को मिल सकता है।
जी।
एक स्टॉक जिसमें मैंने कॉन्ट्रेरियन Buy कल दिलवाया था मेरे क्लाइंटों को, एस्कॉर्ट्स, जिसमें काफ़ी बड़ा Sell ऑफ देखा गया था, पर कल का क्लोजिंग के बाद मुझे लग रहा था कि आज शायद एक पुल बैक रैली एस्कॉर्ट्स में देखने को मिल सकता है। 705 के नीचे स्टॉप लगा के एस्कॉर्ट्स में मैं एक कॉन्ट्रेरियन लॉन्ग दिया था, 720 से 725 तक का टारगेट एस्कॉर्ट्स में भी देखने को मिल सकता है।
जी
4-5 स्टॉक मैंने बता दिया है।
ठीक है।
हेमंत, आखिरी क्वेश्चन होगा आपसे। आज के सेशन में सीमेंट स्टॉक्स थोड़ी सी वीकनेस दिखा रहे हैं। एसीसी, अंबुजा, अल्ट्रा तीनों ही स्टॉक्स को आप देखेंगे तो ये अब आधा परसेंट, 0.75% तक नीचे हैं। क्या व्यू है यहाँ पर?
देखिए, मेरे हिसाब से सीमेंट अभी भी वीक ज़्यादा लग रहा है मेरे को। जैसे ACC 1640 जब तक क्रॉस नहीं करे या अंबुजा 245 क्रॉस नहीं करे, they will remain weak. मेरे हिसाब से ACC ज़्यादा चांसेस हैं टू कम टूवर्ड्स 1550, तो I will be a more of a sell on rise में हूँ मैं सीमेंट में। ओनली एक ही स्टॉक है जिसको मैं इसमें नहीं गिन रहा हूँ अभी, वो है India सीमेंट, क्योंकि वो मुझे थोड़ा सा अलग लग रहा है इस पूरे सीमेंट पैक में। वहां मुझे लग रहा है कि chances of coming to 221 is higher. तो अगर एक सीमेंट स्टॉक मुझे चूज करना है तो I would prefer India cement.